नमस्कार, मैं हूं आपके साथ में श्वेता गर्ग और आप देख रहे हैं प्राइम टीवी। आइए नजर डालते हैं Uttarpradesh की कुछ खास खबरों पर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने तीन विवादित कृषि कानूनों को निरस्त करने की घोषणा की तो किसानों में खुशी की लहर दौड़ गई। हालांकि किसान नेता राकेश टिकैत ने अभी आंदोलन को बनाए रखने की बात कही है। पंजाब, हरियाणा और पश्चिम Uttarpradesh के ज्यादातर किसान पिछले साल 26 नवंबर से दिल्ली की अलग-अलग सीमाओं पर इन कानूनों का विरोध कर रहे हैं। अब पीएम मोदी के इस बड़े ऐलान के बाद लखनऊ में आप सांसद संजय सिंह हमारे संवाददाता गौरव श्रीवास्तव से खास बातचीत की।
देखिए, ये इस बात को साबित करता है कि एक तानाशाह और अहंकारी सरकार इस देश में चल रही है। नरेंद्र मोदी जी के इस अड़ियल रवैये के कारण, इस तानाशाही के कारण साढ़े सात सौ से ज़्यादा किसानों ने अपनी जान गंवाई इस आंदोलन में। वो शहीद हुए, अपनी कुर्बानी दी उन्होंने। नरेंद्र मोदी जी की तानाशाही की वजह से एक साल से देश का अन्नदाता किसान सड़कों पर बैठा रहा। उनके इस तौर तरीके और अड़ियल रवैये की वजह से हिंदुस्तान का अन्नदाता पहली बार आज़ादी के बाद आतंकवादी कहा गया, मवाली कहा गया, खालिस्तानी कहा गया, देशद्रोही कहा गया। और आज जो उन्होंने फैसला लिया है, ये चुनाव में हार के डर से लिया गया फैसला है। ये कोई उन्होंने संवेदनशीलता नहीं दिखाई। अगर उनमें जरा सी भी संवेदनशीलता किसानों के प्रति होती तो फैसला पहले ही हो गया होता। हम लोगों ने राज्यसभा के अंदर इसका विरोध किया संसद में, तब बात नहीं सुनी गई। हम लोगों ने सड़क पर इसका विरोध किया, नहीं सुनी गई। किसान गर्मी में बैठे रहे, ठंड में बैठे रहे, बरसात में बैठे रहे, नहीं सुना गया। आंसू गैस के गोले छोड़ रहे हो आप, लाठियां चला रहे हो, लहू लुहान कर रहे हो। तो आ, मुझे लगता है कि ये जो फैसला है, ये फैसला आ, सिर्फ और सिर्फ चुनाव में हार के डर से लिया गया फैसला।
लगभग एक साल से चल रहे किसानों के आंदोलन को लेकर केंद्र सरकार बैकफुट पर आ गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो तीनों काले कानून पारित किए गए थे वह सरकार ने वापस ले लिए हैं और मोदी सरकार के कानून वापस लेते ही किसान काफी ज्यादा खुश हो गए हैं। कानून वापस लेते ही किसान संगठनों में खुशी की लहर दौड़ पड़ी। किसान संगठनों का कहना है कि हमारी तपस्या सफल हुई है और केंद्र सरकार बैकफुट पर आ गई है। मंडल अध्यक्ष लेखराज सिंह ने बताया कि तीनों काले कानून वापस होने से किसानों की जीत, हम उनका आभार व्यक्त करते हैं। यूपी के कई जिलों में किसान जश्न मना रहे हैं।
कार्तिक पूर्णिमा पर लाखों लोगों ने गंगा में आस्था की डुबकी लगाई है। गंगा तटों पर स्नानार्थियों ने आस्था की डुबकी लगाई। गंगा स्नान के बाद श्रद्धालुओं ने तट पर बैठे पंडा को दान दक्षिणा देकर पुण्य लाभ कमाया। स्नान के बाद तमाम श्रद्धालुओं ने तट पर भगवान सत्यनारायण की कथा सुनी। इसके बाद लोगों ने मेले का आनंद उठाया। खबर उन्नाव से है, जहां कार्तिक पूर्णिमा के चलते आज तमाम लोगों ने गंगा स्नान किया है। श्रद्धालुओं ने कार्तिक पूर्णिमा पर श्रद्धालुओं की भीड़ देखी गई है। आपको बता दें कि गंगा स्नान का आज महापर्व था, जहां पर तमाम श्रद्धालु लोगों ने गंगा स्नान किया और वहां पर मौजूद पंडा को दान दक्षिणा देकर पुण्य के भागीदार बने हैं। राष्ट्रीय लोकदल पंचायती राज प्रकोष्ठ में प्रदेश अध्यक्ष पंडित नानक चंद्र शर्मा आज अयोध्या के दौरे पर हैं। कृषि कानून वापस लेने और एसएसपी पर पंडित नानक चंद्र शर्मा ने कहा कि पीएम मोदी ने जो तीनों कृषि कानून वापस लेने की बात कही है, यह केवल बातचीत के रास्ता खोलने का एक तरीका है। उन्होंने कहा कि एसएसपी पर कानून बनाकर सरकार गारंटी दे। एसएसपी के अंतर्गत एक नहीं तेईस फसलें आती हैं, जो रेट सरकार तय करे उससे कम खरीद होने पर उसे अपराध माना जाएगा। पंडित नानक चंद्र शर्मा ने कहा कि किसान आंदोलन में 800 किसान शहीद हुए हैं और उन सभी किसानों के परिजनों को मुआवजा दिया जाए।
नहीं, अभी मैंने आपसे बताया कि उन्होंने जो तीनों कानून वापस करने का काम किया है, ये केवल वार्ता का रास्ता खुला है। उन एक आंदोलन जो है, ये जहां तीनों कानून वापस लेने की बात थी, वहीं पर एमएसपी, और एमएसपी की एक फसल नहीं है, तेईस फसल है जिन पर एमएसपी की गारंटी हो, जो रेट गवर्नमेंट तय करे उससे एक रुपया भी कोई बंदा खरीदे तो अपराध माना जाए। और उसी के साथ साथ हम लोगों के, के आंदोलन में लखीमपुर कांड में जो मारे गए हैं और उसमें उनको मुआवजा देने का काम, पूरे देश में जो 800 किसान शहीद हुए इस आंदोलन में उनको मुआवजा देने का काम, और गृह राज्य मंत्री को बर्खास्त करने का काम, और आपके जनपद में भी और पूरे प्रदेश में माननीय अमित शाह जी जब से सहकारिता मंत्री बने हैं, आपने खूब देखा होगा कहीं डीएपी और एनपीके का कहीं किल्लत नहीं आई। इसको, इस देश को एक अलग ढंग से रासायनिक खाद और देने का काम करती थी, लेकिन माननीय शाह जी के बनने के बाद पूरे प्रदेश में डीएपी की किल्लत है। और क्योंकि वर्तमान में किल्लत है, जब किसान एक महीने अपनी फसल बोने का काम कर रहा है, तो अगर रालोद की इन बातों को नहीं माना गया तो रालोद जो उसका स्वभाव है, आदरणीय चौधरी चरण सिंह जी के सिद्धांतों नीतियों के तहत आंदोलन करने का काम करेगा, क्योंकि रालोद पूरे प्रदेश में किसान और मजदूरों की लड़ाई को लड़ने के लिए कर सकते।
शुक्रवार को मोदी सरकार द्वारा तीनों कृषि कानून रद्द किए जाने के ऐलान के बाद फतेहपुर में महिला कांग्रेस अध्यक्ष हेमलता पटेल के साथ गुलाबी गैंग लोकतांत्रिक व महिला कांग्रेस की सदस्यों ने खुशी जाहिर की। आंदोलन के दौरान शहीद हुए किसानों को श्रद्धांजलि अर्पित की। अध्यक्ष हेमलता पटेल ने कहा कि आज का दिन बहुत ही ऐतिहासिक दिन है। किसानों की जीत का, जनतंत्र की जीत का दिन है। इस लड़ाई में किसानों, मजदूरों और दुकानदारों, महिलाओं सभी ने हिस्सा भी लिया।
ऐतिहासिक दिन है हम सभी लोगों के लिए, पूरे देश के लिए, क्योंकि आज सत्य की विजय हुई है, सत्य की जीत हुई है। साल भर पहले से जो जो किसानों ने आंदोलन किया था, इसी बीच में हमारे 700 किसान भाइयों की शहादत हुई है। कभी ठंडी में, कभी गर्मी में, कभी जाड़े में जो आंदोलन करते रहे हैं और जो बेचारे ख़त्म हो चुके किसान, उनके लिए हमें बहुत ही कष्ट है, खेद है इस बात का, क्योंकि लड़ाई लड़ने में जो, जो उनकी जानें गई हैं, वो जो काले कानून आज वापस हुई हैं, इसके लिए हम सभी महिलाएं, हमारी गुलाबी गैंग लोकतांत्रिक की महिलाएं और कांग्रेस की महिलाएं रोड में धरना प्रदर्शन किया, राष्ट्रपति जी को ज्ञापन सौंपा गया था। हम लोग भी संघर्ष करते रहे, किसानों के साथ में हम लोग कंधे से कंधा मिला।
कांग्रेस के प्रदेश उपाध्यक्ष उपेंद्र चौधरी प्रतिज्ञा यात्रा में औरैया पहुँचे। यहाँ उपेंद्र चौधरी के बयान दिया कि उन्होंने कहा कि आज इंदिरा गांधी का जन्मदिन है। जिस तरह इंदिरा ने गरीबी हटाओ के लिए काम किया था, उसी तरह से आज प्रियंका भी काम कर रही है। वहीं एक साल से जो किसान धरने पर बैठे थे, किसान विरोधी तीन कानूनों को लेकर सरकार के विरोध में बैठे थे, जिससे हमारे नेता राहुल गांधी जी एवं हमारे नेता एवं किसान भाइयों की जीत हुई है। तीन काले कृषि कानूनों को चुनाव के चलते मजबूरन हट धर्मी सरकार ने वापस लिया है। इस तरह से हमारे नेता राहुल गांधी की जीत हुई है और हमारे सत्याग्रह की जीत हुई है।
देखिए, जो हमारे इस समय जो प्रतिज्ञा यात्राएँ चल रही हैं जगह जगह, उसकी आज समीक्षा कर रहा हूँ मैं। क्योंकि आज दो दिन के बाद में एक दिन स्थगित रख करके हम लोग इसी की बैठक करते हैं। तो आज जिलाध्यक्ष के साथ में और हमारे पार्टी के जो वरिष्ठ पदाधिकारी लोग हैं, ब्लॉक अध्यक्ष हैं, इनके साथ में बैठक कर रहे हैं। साथ ही साथ आज इंदिरा जी का जन्म दिवस है, उनको भी हमने अभी जो है उनको नमन किया है, उनके लिए जो है उनके विचारों को आत्मसात करते हुए सबको संदेश दे रहे हैं कि उनके विचारों को जन जन तक पहुंचाएँ। प्रतिज्ञा यात्रा में उनकी बात को बताएँ कि किस प्रकार से इंदिरा जी ने गरीबी हटाओ के लेकर के कार्य किए। और आज एक महत्वपूर्ण कार्य हुआ है जिसमें कि हमारे किसान भाइयों की और कांग्रेस नेता राहुल गांधी जी और उन सभी कार्यकर्ताओं की जीत हुई है, जिसमें आपने देखा है कि एक साल से जो हमारे किसान भाई तीन काले कृषि कानूनों को लेकर के आंदोलन कर रहे थे और वहाँ पे धरने पे बैठे हुए थे, जिसको कि हठधर्मी सरकार ने मजबूरन चुनाव के समय में आज उनको वापस लिया है और एक तरीके से ये एक हमारे सत्याग्रह की जीत है, राहुल गांधी जी की जीत है, हमारे पार्टी के सभी वर्कर्स और किसान भाइयों की बहुत बड़ी जीत है।
Uttarpradesh के फिलहाल अब तक की खबरों में बस इतना ही और देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए प्राइम टीवी। नमस्कार।